Ballarpur Industries का ये शेयर देखिए 0.89 पैसे के ऊपर अभी ये ट्रेड कर रहा है। ये देखिए ये 89 पैसे का शेयर है, तो ये बहुत ही कम पैसे में ये मिल जाता है। लेकिन इसका इंटरफेस देखिए, वन डे का इंटरफेस, बाय भी नहीं कर सकते और सेल भी नहीं कर सकते। अगर पहले से इसको बाय करके रखा है तो अभी ये सेल नहीं होगा। उसके बाद एक वीक का ग्राफ देखिए तो एक वीक में भी ऐसा ही है, एक मंथ में भी ये ऐसा ही है। मतलब कि एक साल का अगर ग्राफ ओपन करें तो एक साल पहले इसको बाय सेल कर सकते थे। उस वक्त एक साल पहले अगर इसको बाय करके रखा है तो आपका पैसा इसके अंदर इन्वेस्ट हो चुका है, लेकिन अभी इसको सेल करने के लिए जाओगे तो सेल नहीं होगा, क्योंकि अभी इसकी ट्रेडिंग ही क्लोज है। देख सकते हैं आप, इसकी ट्रेडिंग ही क्लोज है, मतलब कि आपका पैसा फंस गया है। पेनी स्टॉक में ऐसा ही होता है, इसलिए मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ कि पेनी स्टॉक कितने रिस्की होते हैं, उसमें क्या-क्या देखना चाहिए, कैसे उसको पहचानना चाहिए कि ये पेनी स्टॉक आगे जाकर मल्टी बैगर बनेगा या फिर यहाँ पर ही कुछ एक दो रुपये में ही पड़ा रहेगा। मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाई है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको जानकारी मिल जाएगी और आने वाली हर वीडियो की आपको जानकारी मिले, आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैं वीडियो को शुरू कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम इसका बहुत सारा यहाँ पर वॉल्यूम है, ट्वेंटी लाख से तो ये ज़्यादा ही वॉल्यूम है, मतलब कि यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने बाय करके रखा है, लेकिन उनका पैसा निकल नहीं रहा। समझ सकते हैं आप, जितने लोगों ने यहाँ पर इन्वेस्ट किया है, किसी ने हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए होंगे, किसी ने दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए होंगे, लेकिन उनका पैसा अब बाहर नहीं आ रहा, मतलब कि ये शेयर सेल ही नहीं हो रहा, तो बाहर आएगा कैसे। वीडियो को पूरा देखिए, आपको मैं बता देता हूँ कैसे बाहर लाना है इसको। तो देखिए बाहर पैसा ऐसे नहीं आएगा। यहाँ पर लोअर सर्किट देखें तो 85, 85 पैसे पर इसका लोअर सर्किट है। समझ में आ गई बात, 85 आप नोट करके रख सकते हैं। 89 पर है, 85 पर आएगा, मतलब कि 5 पैसा भी इसकी प्राइस अगर डाउन जाएगी तो लोअर सर्किट लग जाएगा। अगर ये ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाती है किसी दिन तो इसका लोअर सर्किट लगेगा। ज़्यादातर लोग जानते होंगे कि इसकी ट्रेडिंग स्टार्ट हो गई है तो वो लोग सीधे ही सेल करना शुरू कर देंगे, तो सीधा ही इसका लोअर सर्किट लग जाएगा, फिर आपका शेयर सेल नहीं होगा। ये यहाँ पर नेगेटिव बात है, तो बहुत ही रिस्की है। लेकिन मैं आपको एक तरीका बता देता हूँ क्या करना है, वो भी वीडियो के आखिर में मैं आपको बता दूंगा। तो देखिए यहाँ पर फंडामेंटल, 150 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। आरओई काफ़ी ठीक ठाक ही है, लेकिन रेवेन्यू कितना जनरेट किया था वो देख लेते हैं। तो रेवेन्यू तो काफ़ी अच्छा जनरेट किया है, तीन हज़ार करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया है। लेकिन प्रॉफिट कितना किया तो प्रॉफिट कुछ भी नहीं किया है, 800 करोड़ का प्रॉफिट बिल्कुल भी नहीं किया यहाँ पर। तो देखिए प्रॉफिट की जगह पर यहाँ पर लॉस कर दिया है। पिछले तीन साल से लगातार 500 करोड़ से भी ज़्यादा लॉस है। मतलब कि यहाँ पर कुल हम टोटल गिने तो देखिए यहाँ पर 2500 से भी ज़्यादा लॉस, 2500 करोड़ का लॉस। तो देखिए 2500 करोड़ का यहाँ पर लॉस है, तो ये लॉस रिकवर होगा या नहीं होगा वो तो कंपनी पर आधार है। लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही नेगेटिव बात है कि प्रमोटर्स ही नहीं है। देखिए प्रमोटर्स बिल्कुल गायब है, मतलब कि अब कंपनी चले या फिर डूबे कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर प्रमोटर्स कोई मेहनत नहीं कर रहे हैं। मतलब यही है कि आपका पैसा लगभग फंस ही चुका है, जितने लोगों ने यहाँ पर इन्वेस्ट किया है उनका पैसा गया ही समझो। लेकिन एक ही तरीका है इसको बाहर निकालने का। अगर ये ट्रेडिंग एक साल पहले स्टार्ट थी, एक महीने का ग्राफ देखें तो एक महीने का ग्राफ ऐसा है। अब एक साल पहले कितना था देख लेते हैं, जून मतलब कि जून 2023, जून 2023, तो जून या जुलाई 2023 तक तो यहाँ पर बाय सेल हो रहा था, उसके बाद बाय नहीं हो रहा, सेल नहीं हो रहा। मतलब कि इसको जिस जिन लोगों ने एक साल पहले इसके अंदर इन्वेस्ट करके रखा है उनका पैसा अब निकल नहीं रहा। तो हमें उसके लिए क्या करना है, यहाँ पर अगर आप ग्रो एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा, दूसरे ब्रोकर्स में भी ये ऑप्शन अवेलेबल है। तो ये टाइमर वाला है, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर लिखना है टारगेट प्राइस, तो नब्बे लिख देना है। उसके बाद देखिए इसको ओके कर देना है। ये कब तक वैलिड रहेगा कि ये भी वैलिड नहीं है, ज़ीरो पॉइंट एट्टी नाइन। ये देखिए एक महीने तक ये वैलिड रहता है। एक यहाँ पर एक लगा देना है नब्बे पर और दूसरा एटी एट पर।
88 पर नहीं जाएगा। तो इसको टाइमर लगाओगे 90 पर तो हो सकता है इसकी प्राइस एक पैसा भी बढ़ेगी, तो आपको एक अलर्ट मिल जाएगा नोटिफिकेशन कि इसके ये स्टॉक की प्राइस एक पैसा बढ़ी है, तो तुरंत यहाँ पर आकर सेल करके प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ से गिरेगी तो आपका पैसा वापस नहीं मिलेगा, लोअर सर्किट ही लग जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।